हाय गाइस welcome और welcome back to beauty tantra. तो जैसे आप लोगों को पता है, मैं मेरे चैनल पे शादी सीरीज़ कर रही थी, जिसमें हल्दी का मेकअप, मेहंदी, ब्राइड मेकअप, फिर बंगाली ब्राइड, इतने सारे मेकअप लुक्स ऑलरेडी करके हो चुके हैं। अभी आज के वीडियो में हम करने वाले हैं newly wed bride makeup tutorial, जो कि आप खुद से आसानी से क्रिएट कर सकते हो। तो ये ग्लैमरस लुक कैसे क्रिएट करते हैं अगर आपको जानना है तो वीडियो को एंड तक देखना। एंड या गाइस, चलो अभी चालू करते हैं वीडियो के साथ में। तो सबसे पहले मैंने अपना फेस प्रेप जो है वो ऑलरेडी कर लिया था। इसके बाद में हम चालू करेंगे आई मेकअप के साथ में, क्योंकि हमारा आई मेकअप जो है वो बहुत ही ज़्यादा ग्लैमरस एंड ग्लिटरी होने वाला है। इसके लिए सबसे पहले हम आई मेकअप के साथ में स्टार्ट करते हैं, सो that जो भी ग्लिटर का फॉल आउट हो वो आपके बेस मेकअप को ख़राब ना करे। तो यहाँ पे मैंने मैट लुक का फुल कवरेज कंसीलर लिया है एंड गाइस बहुत ही अफोर्डेबल कंसीलर है, plus it's very full coverage, जैसे आप लोग देख सकते हो। इसके बाद में मैंने क्या किया है, एक कैमल कलर का शेड लिया है from this beauty glazed eye shadow palette, और वो शेड लेके मैं अपनी क्रीज लाइन को डिफाइन कर रही हूँ। तो आपको ब्लेंडिंग में थोड़ा सा समय लग सकता है, तो जो भी आपको बोल रहे हो जल्दी जल्दी तैयार हो तो उनको आप बोल देना कि जल्दी जल्दी मेकअप नहीं होता है। इसके बाद मैं एक ब्लैक कलर का शेड लिया था और क्रीज लाइन के थोड़ा सा नीचे मैं इस ब्लैक शेड को लगाऊंगी एंड वापस से ब्लेंड कर दूंगी। इसके बाद में दोबारा से मैंने ब्लैक कलर का आई शेडो लिया है। आप यहाँ पे चाहो तो काजल भी यूज़ कर सकते हो, बट मैंने ब्लैक आई शेडो लिया है। ब्लैक आई शेडो से भी आप ये लुक जो है वो आसानी से क्रिएट कर सकते हो। तो दोनों ही चीज़ आप यूज़ कर सकते हो, जिसमें आपको कंफर्टेबल है आप वो यूज़ करो। तो यहाँ पे मैंने यूज़ किया है ब्लैक कलर का आई शेडो, उसको पूरे लिड्स पे लगाया है एंड जो भी एजेस है, जो भी कॉर्नर्स है, हार्श एजेस है, उसको हम अच्छे से ब्लेंड कर देंगे हमारी क्रीज लाइन के साथ में, जैसे आपको दिख रहा है। इसके बाद में हम क्या करेंगे, जो ब्लैक कलर है उसको दोबारा से लेंगे और उसका इंटेंसिटी बढ़ाएंगे। सेम हम दूसरे आईज पे रिपीट करेंगे। इसके बाद में मैंने जो मेरा ड्रेस है उससे मिलता जुलता एक यहाँ पे शिमर शेड लिया है और उसको मैं अपने फिंगर्स से ही लगा रही हूँ। सेंटर्स ऑफ the lid पे लगाएंगे, इसे हम हेलो आइज बोलते हैं। तो सेंटर्स ऑफ the lid पे लगाएंगे और इस कलर के जो भी एजेस है उसको हम ब्लैक कलर के साथ में मर्ज कर देंगे, अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। इसके बाद में सेम कलर का मैंने यहाँ पे ग्लिटर लिया है। तो गाइज़ ये एक्चुअली नेल आर्ट है, बट मैं इसको अपनी आईज़ पे यूज़ कर रही हूँ, तो आप भी ये हैक यूज़ कर सकते हो। आपके पास अगर कोई नेल आर्ट रहेगा तो उसको आप सिंपली आपके आईज़ पे भी लगा सकते हो। तो हमारा आई मेकअप अभी हो चुका है, अभी चलते हैं फेस पे। तो यहाँ पे मैंने लिया है ब्लू हेवन का कंसीलर एंड ये एक्चुअली एक ऑरेंज कलर करेक्टर की तरह काम करेगा। इसके शेड का नाम है हनी एंड इसका कवरेज जो है वो इतना कुछ ज़्यादा नहीं है, बस एकदम ही लाइक बहुत शीयर कवरेज है, मीडियम भी नहीं बोलूँगी, बहुत ही ज़्यादा शीयर कवरेज है। एंड ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसको ब्लेंड कर दे रही हूँ। तो आप देखो कितना अच्छे से ब्लेंड हो रहा है। अगर आपकी स्किन फ्लॉलेस है, ज़्यादा कुछ इश्यूज़ नहीं है ना, तो आप भी एक शीयर कवरेज का कंसीलर यूज़ कर सकते हो। बहुत आपका मेकअप जो है वो स्किन लाइक लगेगा, बिल्कुल भी हैवी नहीं लगेगा। इसके बाद में मेरा फेवरेट फिटमी का फाउंडेशन लिया है and this is in the shade 310। तो कोई भी सीज़न में आप ये फाउंडेशन आसानी से यूज़ कर सकते हो। ऐसे नहीं है कि सिर्फ समर्स में ही यूज़ करना है, सिर्फ विंटर में ही यूज़ करना है। कोई भी वेदर हो उसमें आपकी अगर शादी हुई हो तो ये फाउंडेशन जो है वो बहुत अच्छे से काम करेगा आपकी स्किन पे। तो आप देखो मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से एंड कितना अच्छे से इसने कवरेज दिया है, प्लस ये लॉन्ग लास्टिंग भी है। इसके बाद में मैंने लैक्मे की ये nine to five lip and cheek tint लिया है। This is in the shade blush velvet and मैंने ऐसा एक डब्ल्यू ड्रॉ किया है। तो डब्ल्यू के शेप में मैंने इस ब्लश को अच्छे से ब्लेंड किया है एंड आप देखो कितना अच्छा लुक आ रहा है, फ्लश्ड ऐसे within kind of flush cheeks लग रहा है, बहुत सुंदर लुक आता है। इसके बाद में पूरे फेस को सेट करेंगे using Maybelline Fit Me loose powder. आप कोई भी लूज़ पाउडर ले सकते हो। तो मैंने मेरा यहाँ पे पूरा फेस जो है उससे सेट किया है। इसके बाद में हम यूज़ करेंगे हाइलाइटर। तो मेकअप रिवॉल्यूशन प्रो का हाइलाइटर लिया है मैंने। गाइस बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, प्लस आप इसका पैन साइज़ देखो, ये आपको आराम से तीन से चार साल तो चल ही जाएगा क्योंकि हाइलाइटर आप बहुत कम यूज़ करते हो। तो highest points of the face को मैंने हाईलाइट किया है एंड अभी मैंने मेरा आउटफिट चेंज कर लिया है, हेयर स्टाइल चेंज कर ली है। लिपस्टिक के लिए इनसाइट की मैट इंक लिपस्टिक मैंने ली है। And guys look at the colour, it's so pretty. Shade का नाम है डिसग्रेस, बहुत ही प्यारा शेड है, लॉन्ग लास्टिंग है। इसके बाद में आप काजल लगा सकते हो, बट मेरी आई सेंसिटिव है तो मैंने ब्लैक कलर का आई शेडो लगा लिया है लोअर लैश लाइन पे। इनर कॉर्नर्स भी मैंने हाईलाइट कर लिए हैं, एक छोटी सी रेड कलर की बिंदी लगा ली है। And guys here's my final completed look. मैंने चूड़ियाँ भी पहन ली है, सिंदूर भी लगा लिया है। सो गाइज अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करना। ये newly wed bride makeup is appropriate. अगर घर में कोई फंक्शन हो, फंक्शन ना भी हो, अगर आपसे मिलने कोई मेहमान आ रहे हो या आप किसी के घर जा रहे हो या कुछ भी छोटा मोटा फंक्शन हो, तो आप ये जो मेकअप है वो बहुत आसानी से क्रिएट कर सकते हो। जो सेंटर पे मैंने कलर यूज़ किया है, आप आपके ड्रेस के अकॉर्डिंग वो कलर चूज़ कर सकते हो। अगर ब्राउन है तो ब्राउन कर सकते हो, रेड है तो रेड कर सकते हो। ये मेकअप जो है वो काफ़ी इजी तरीके से मैंने आप लोगों के लिए क्रिएट किया है। आई होप आपको बहुत सिंपल जाएगा ये मेकअप लुक क्रिएट करने के लिए। And yeah guys, I will see you in my next video. Until then bye bye, take care.